गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सबों का महात्मा गांधी शिक्षण संस्थान के यूट्यूब चैनल पर। आज हम वर्ग एट्थ के लिए अभिलाषा पाठ्य पुस्तक के पाठ संख्या छः, जिसका नाम है तेरह तारीख और शुक्रवार का दिन, उसके अभ्यास कार्य को बताएँगे। तो अभ्यास में चलते हैं। शुद्ध उच्चारण के लिए शब्द है गृहस्थी, स्तब्ध, पनडुब्बियाँ, चिंतामग्न, सबमरीन, विध्वंस, सशक्त, पुरुषार्थ, ड्रेडनॉट, दृढ़ता, श्रद्धांजलि, आश्वासन, पराक्रमी। सोचिए और बताइए में प्रश्न है कि चर्चिल किस पद पर कार्यरत था, तो हम लिखेंगे चर्चिल अंग्रेजी जल सेना के फर्स्ट क्लास ऑफिसर के पद पर कार्यरत था। ब्राउन के कूच करने की तिथि और दिन सुनकर ब्राउन की मां और उसकी पत्नी क्यों घबरा गई? ब्राउन के कूच करने की तिथि तेरह तारीख और शुक्रवार का दिन था, जो अंधविश्वास के कारण उसके मां और पत्नी के लिए अशुभ था। अशुभ दिन में यात्रा, अशुभ दिन में कूच करने के कारण उसकी मां और पत्नी परेशान हो गई। आपने इस पाठ को पढ़कर क्या जाना? हमने इस पाठ को हम लिखेंगे, हमने इस पाठ को पढ़कर यह जाना कि कर्म योगी के लिए कोई भी समय, कोई भी दिन, कोई भी तारीख खराब नहीं होता। कर्म योगी अपने कर्म के बल पर अपनी भाग्य को तय करते हैं। इसीलिए हमें ऐसे अंधविश्वासों में नहीं पड़ना चाहिए। हम अपने समय को, कोई भी समय अशुभ नहीं होता, समय को शुभ और अशुभ काम करने वाला स्वयं बनाता है। अब चलते हैं लिखित के तरफ। लिखित में है, किसने कहा पेंशन दे रही है, ब्राउन को विश्राम लेने दें? ब्राउन की माँ, ब्राउन की माँ ने कहा ये चर्चिल अपने ही देश में कोई काम देना चाहते होंगे, शायद जहाज या नाव बनवाने के कार्य, उनकी देखभाल। ब्राउन की पत्नी ने इस नौका की जितनी और जैसी मरम्मत हो सकती है तुरंत करवाता हूँ, चर्चिल ने कहा था। जो शब्द दो शब्दों दो वाक्यों को जोड़ने का कार्य करता है उसे हम समुच्चय बोधक शब्द कहते हैं, जैसे और, किंतु, इसीलिए, ताकि आदि। समुच्चय बोधक शब्द एक अव्यय है जो दो शब्द दो वाक्य को आपस में जोड़ देता है, जिसे हम अंग्रेजी में कंजक्शन के नाम से जानते हैं। <clears throat> तो कहता है, उचित समुच्चय बोधक अव्यय में अव्यय में सही का निशान लगा करके रिक्त स्थान को भरिए। ब्राउन की पत्नी बाहर गई और एक टेलीग्राम लेकर के, लेकर आ गई और लिखेंगे। उसकी पत्नी ने उसे बहुत रोका, परंतु वह नहीं रुका, परंतु लिखेंगे। ब्राउन को चर्चिल ने बुलाया था क्योंकि वह लंदन के लिए रवाना हुआ। क्योंकि लिखेंगे, निम्नलिखित शब्दों के विलोम शब्द छांट करके लिखना है तो इच्छा का अनिच्छा लिखेंगे, उत्थान का पतन लिखेंगे, सौभाग्य का दुर्भाग्य लिखेंगे, कायर का वीर लिखेंगे, अल्पायु का दीर्घायु लिखेंगे, अपशगुन का शगुन लिखेंगे। निम्नलिखित शब्दों के उपसर्ग और प्रत्यय, उपसर्ग प्रत्यय और मूल शब्दों को अलग करना है। तो इसमें अतिरिक्त में उपसर्ग लिखेंगे, अति मूल शब्द लिखेंगे, रिक्त। विनाश में उपसर्ग लिखेंगे, वी और मूल शब्द लिखेंगे, नाश। जहरीला में प्रत्यय लिखेंगे प्रत्यय लिखेंगे इला और मूल शब्द लिखेंगे जहर। गरीबी में प्र, मूल प्रत्यय लिखेंगे दीर्घई और मूल शब्द लिखेंगे गरीब। अब संकेत के आधार पर यह सबमरीन यह इसमें ब्राउन क्यों घबरा गया? ब्राउन क्यों घबरा गया? सबमरीन की दशा देखकर। सबमरीन इसमें पहला टिक करेंगे सबमरीन की दशा देखकर। कूच किस दिन करना था? तेरह तारीख और शुक्रवार के दिन। ब्राउन की पत्नी और माँ कूच की तारीख को क्यों, कूच की तारीख कोई और रखवाना चाहती थी, क्योंकि वे इस दिन और तारीख को मनहूस मानती थी। तो आज के वीडियो में यह वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के उत्तर दे करके आपको बताए हैं। अगले वीडियो में बचे हुए प्रश्नों के उत्तर देंगे। तब तक आप लोग अपने विषय वस्तु को आगे बढ़ाने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद।